सत श्री अकाल, नमस्ते आदाब दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग अपने घरों पर बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। दोस्तों अभी सोशल मीडिया पे बहुत ही ज़्यादा खबर फैल रही है, कई लोग स्क्रीनशॉट भी खींच के भेज रहे हैं, यूट्यूब पे देख लो, फेसबुक पे देख लो, सब जगह इसी की बात हो रही है। जैसे दोस्तों कुछ लोगों ने ग्रुप में भी जो है स्क्रीनशॉट खींच कर भेजे हैं, जैसे Saudi se लौटे प्रवासी कामगार नहीं लौट पाएंगे, सऊदी किंगडम Jawazat ने किया ऐलान, दोबारा लेना होगा वीज़ा। Jawazat की तरफ से बहुत बुरी खबर, छुट्टी गए हुए गैर मुल्की वापस नहीं आ सकते। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे इसी के ऊपर कि ये जो चीज़ है है क्या जिसका इतना बड़ा जो है जिसको रबड़ की तरह खींचा जा रहा है। तो दोस्तों देर ना करते शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों हम सीधी सीधी बात करते हैं सऊदी अल Jawazat. दोस्तों उन्होंने क्या कहा है, ये इंग्लिश में है, इसका मैं आपको ट्रांसलेशन करके बताता हूँ। अगर हम इसे हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं तो ये क्या कहते हैं, सऊदी अरेबिया के director general of passport Jawazat ने दोहराया है कि सऊदी अरब छोड़ने वाले प्रवासियों की वापसी कोरोना वायरस महामारी संकट के अंत के बाद होगी। यानी जितने लोग छुट्टी आए हुए हैं अगर वो वापस जाना चाहते हैं तो उनकी वापसी होगी, लेकिन तरीका क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। एक वैध री एंट्री वीज़ा प्राप्त करने की प्रक्रिया के अनुसार होगी, यानी उनके पास वैध री एंट्री वीज़ा होना चाहिए। ये दो तरीके से होता है। पहला, आप छुट्टी आए हुए हो, आपका इकामा ख़त्म हो गया, लेकिन आपका इकामा ख़त्म होने से पहले आपकी कंपनी ने इकामा रिन्यू करवा दिया है, तो आपके पास एक वैलिड वीज़ा है। दूसरा, आपका इकामा ख़त्म हो चुका है लेकिन आपकी कंपनी ने जो है वीज़ा वैलिड नहीं है, यानी कि वीज़ा रिन्यू नहीं करवाया है। दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि अगर आप हैवी ड्राइवर में जाते हो तो कंपनी को एक आदमी का एक साल का वीज़ा रिन्यू करने के लिए सात से आठ हज़ार रियाल देना पड़ता है, जो इंडिया का डेढ़ लाख के करीब बनता है। कई कंपनियां अब ये सोच रही होंगी, वो आठ हज़ार रियाल देने की अपेक्षा वो ये सोच रही होंगी कि ये जो क्राइसिस है पता नहीं अभी छः महीने और चले, 2020 के अंत तक चले, या हो सकता है 2021 मिडिल तक चले, तीन महीने चार महीने ऊपर हो जाए, हो सकता है 2021 तक भी चले, क्योंकि कुछ नहीं कह सकते। पर हम सब तो ये दुआ करते हैं कि भाई ये जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाए, लेकिन वो ये सब चीज़ें लेके चल रही है। अगर मान लो किसी कंपनी ने आठ हज़ार रियाल लगा दिया, डेढ़ लाख इंडिया का लगा दिया है, और उसके बाद छः महीने ये गुजर गए और छः महीने 2021 के गुजर गए, तो पूरे आठ हज़ार रियाल लगाने बेकार हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो कंपनी शायद ये सोच रही होगी कि हो सकता है जब भी ये क्राइसिस ख़त्म हो, भले एक साल में छः महीने में, तो हम अपने बंदे को दोबारा से वीज़ा इशू कर देंगे, एक नया वीज़ा इशू कर देंगे।
तो कंपनी ये सोच रही है कि क्यों ना हम अपने उसी आदमी को नए वीज़े पर बुला लें। अगर आप जाना चाहते हैं, आप अपनी कंपनी से कांटेक्ट में रहें, अपनी कंपनी को ईमेल करते रहें, या फिर जो आपका मुदीर है सबसे नीचे जिससे आप काम वगैरह लेते हैं उस उससे आप कांटेक्ट में रह सकते हैं। अगर आपके मेन ऑफिस में कोई आदमी है उसके साथ व्हाट्सएप पे आप या फिर फ़ोन करके उसके साथ कांटेक्ट में रह सकते हैं। यानी कंपनी को लगना चाहिए कि हाँ ये बंदा रेगुलर कांटेक्ट में ये आने का इच्छुक है। तो होगा क्या, जिनका इकामा रिन्यूअल हो गया वो लोग तो टेंशन फ्री हैं, लेकिन जिनका इकामा रिन्यू नहीं हुआ है, बाद में जब भी ये क्राइसिस ख़त्म होता है कंपनी उसको बोलेगी कि हम आपको दोबारा से वीज़ा भेज रहे हैं, वो वीज़ा आपके पास आएगा, आपको किसी भी एजेंट के पास जाकर अपना पासपोर्ट देना है और अम्बेसी से अपना वीज़ा स्टैम्प करवाना है जैसे आपने फर्स्ट टाइम करवाया था। यानी आपका फ्रेश दोबारा से वीज़ा स्टैम्प होगा जिसमें आप बहुत ही आसानी से जा सकते हो। तो दोस्तों कोई भी घबराने की बात नहीं है, चाहे नया वीज़ा किसका लगा हुआ है और वो नहीं जा पाया है या फिर जो छुट्टी आ चुका है, अगर उनका वीज़ा एक्सपायर भी हो गया है तो आपकी अगर कंपनी में काम है, आप कंपनी का कॉन्टैक्ट में हैं और अगर कंपनी को ज़रूरत है आदमियों की तो आपको दोबारा से वीज़ा ज़रूर इशू करवाएगी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों बात कुछ भी नहीं है, बात इतनी सी ही है, बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। और बहुत लोग ये पूछ रहे हैं कि भाई फ़्लाइट्स कब से स्टार्ट होगी या नया वीज़ा कब से लगना शुरू होगा। तो भाई अभी जो है छुट्टी आए हुए लोगों का या फिर जिनका वीज़ा लग चुका है उन्हीं का ही कोई समाधान नहीं निकल रहा है। जो अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि 2020 में तो अभी कुछ भी नहीं होने वाला है। तो भाई अगर आप घर में छुट्टी आए हुए हैं या आपका वीज़ा लग गया था, फ़्लाइट भी हो गई थी और कैंसिल हो चुकी है, तो भाई अभी आप कुछ ना कुछ अगर कर सकते हो तो अपने ही आसपास में कोई काम धाम देख लें जिससे आपका खर्चा पानी चलता रहे। तो दोस्तों अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए भी कमेंट में बता दें। और अगर आप चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे दबा दें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो अब तक नोटिफिकेशन पहुंच पाए। तो दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त गुरजीत सिंह, मिलते हैं एक अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब।